Everyone, welcome to my channel. I am Simran Sahni. आज मैं आपको पढ़ाऊंगी class 12 english की flamingo बुक की poem जिसका नाम है a roadside stand. ये poem लिखी है रॉबर्ट फ्रॉस्ट जी ने। हमने क्लास टेंथ में भी इनकी बहुत सारी पोएम्स लिखी हैं, बहुत ब्यूटीफुल पोएम्स लिखते हैं ये, जिनका एक अलग सा ही मीनिंग होता है, जो जिंदगी हम जी रहे हैं ना उससे रिलेटेड poem लिखते हैं। तो आज की जो poem है उसका नाम है roadside stand. बहुत सिंपल सी poem है, पहले एक मिनट में समझा देती हूँ poem में हो क्या रहा है। ये poem बच्चों को डिफिकल्ट लगती है because of the word meanings that I use in this poem. तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने, अ, वन टू वन सारे वर्ड मीनिंग्स को पेस्ट कर दिया, बाद में रीड कर लेना, एक एक लाइन में आपको समझा दूंगी, poem हो जाएगी crystal clear, no need to worry. तो होता क्या है इस poem में, इस poem में क्या है, ये स्टैंड देख रहे हो, ये ठेला देख रहे हो आप, ठीक है। एक ठेला है जो गांव के पास में, जो सिटी, जैसे सिटी से गांव तक का जो रास्ता होता है ना, रोड साइड आती है हाईवे वाली जगह, तो वहाँ हाईवे वाली जगह पे एक जन है, किसी का घर है, उन्होंने अपने घर के बाहर ये ठेला लगा दिया है ऐसा शेड सा डाल के, और वो भी बड़ा सस्ता सा शेड है, जैसे तैसे उनका जुगाड़ हुआ होगा जिन पैसों का, उनसे गाइज उन्होंने शेड लगा दिया है। आसपास में उन्होंने फार्म से जो उनका प्रोड्यूस है जैसे लौकी वगैरह वो यहाँ पे बेच रहे हैं, और वो पूरा दिन आस लगाए बैठे रहते हैं कि जो हाईवे से शहर के लोग निकल के जा रहे होंगे, काश वो एक दिन रुक जाए और कुछ हमारे से खरीद ले जिससे हमारी रोजी रोटी भी चल जाए। तभी poem का नाम क्या है, a roadside stand, ठीक है। इस समरी को भी अगर ध्यान में रखोगे तो एग्जाम में हर क्वेश्चन को सॉल्व कर लोगे, ठीक है। तो ध्यान से सुन लो। तो यहाँ पे पोएट हमें कह रहे हैं कि वो बेचारे दिन रात आस लगाए बैठे रहते हैं, बट कोई भी सिटी ड्वेलर आके इनसे कुछ नहीं खरीदता है, इनको इग्नोर करते हुए चले जाते हैं अपनी चमचमाती गाड़ियों में। और अगर बाई चांस कोई रुक के देख भी लेता है तो वो सिर्फ ये देखता है कि क्या बेकार सा ठेला लगा रखा है, इनकी वजह से सारा व्यू खराब हो रहा है, जो पीछे की सीनरी है, लोग ऐसा सोच के इन्हें इग्नोर करके चले जाते हैं, कोई रुक के इनसे कुछ चीज़ खरीदता नहीं है। कभी कभी कोई रुक के रास्ता पूछ लेंगे, गाड़ी मोड़ लेंगे इनके ठेले के पास में जो जगह बनी होती है, यू टर्न ले लेंगे वहां से, कभी पूछ लेंगे पेट्रोल पंप कहाँ है, गैस कहाँ मिलेगी, बट कभी कोई ये नहीं कहता ये फल कितने के दिए, ये सब्जी कितने की दी। वो बेचारे आस लगाए बैठे रहते हैं, वो भी चाहते हैं कि उनके पास भी कुछ पैसा हो, वो भी ज़िंदगी आराम से जी पाए, कुछ उनको नहीं मिलता है। वहीं पे हमें थोड़ा बहुत जो है थोड़ा पॉलिटिक्स का भी बता रखा है कि कई बार इन लोगों को झूठे वादे कर दिए जाते हैं कि हम आपको जो है एक अलग जगह पे सेटल कर देंगे, आपको रोज़गार देंगे, आपको रोटी देंगे, आपको मकान देंगे, और आगे चल के उनको कोई भी जो वादे हैं वो पूरे नहीं करे जाते। और जब वो वादे उनसे टूटते हैं तो उनकी रातों की नींदें छिन जाती हैं और रोज़गार तो उनके पास जो है वो भी उनका ख़राब हो जाता है। तो ये चीज़ आपको इस poem से पता चलेगी, a roadside stand का इस मतलब सिर्फ यही है, बस इनको अलग-अलग लाइनों से समझाए। तो समरी समझ में आ गई। अब मैं आपको लाइन बाय लाइन poem पढ़ाऊंगी। वर्ड मीनिंग मैंने यहाँ बोर्ड पे भी लिख दिया है, सारे के सारे वर्ड मीनिंग मैंने जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी पेस्ट कर दिया, पिन कॉमेंट में करा है, डिस्क्रिप्शन पिन कॉमेंट में भी करे, वहां से आप देख सकते हो। नोट्स चाहिए, समरी चाहिए इस चैप्टर की, इस poem की, किसी भी poem की, आप जाके मेरी इंस्टाग्राम आईडी से चेक कर सकते हो, गाइड गिवन है। इंस्टा नहीं चलाते हो कम्युनिटी से चेक कर लो, कोई ऐप डाउनलोड करने की जरूरत नहीं है एक्स्ट्रा, कम्युनिटी देखो यूट्यूब का, वहां से मिल जाएगा, ठीक है। चलो पढ़ते हैं हम अपनी poem जिसको लिखा है रॉबर्ट फ्रॉस्ट जी ने, जिसका नाम है a roadside stand. poem को The little old house was out with a little new shed in front at the edge of the road where the traffic sped. Simple line है, एक छोटा सा पुराना सा घर है, पुराना घर मतलब गरीबी शो हो रही है, उनका ओल्ड सा हाउस है, with a little new shed, और उन्होंने एक नई उम्मीद से जो है एक नया शेड अपने घर के बाहर लगा दिया है। In front at the edge of the road, front पे बिल्कुल रोड के किनारे पे, where the traffic sped, sped मतलब स्पीड से ट्रैफिक निकल के जाता है, उस सड़क के किनारे इन्होंने अपना Roadside Stand लगाया। कोई मुश्किल हुई ये लाइन नहीं ना, आगे पढ़ते हैं। A roadside stand that too pathetically pled, it would not be fair to say for a dole for bread. अब वो कह रहे हैं कि ये जो Roadside Stand है ये पथेटिकली प्लेड कर रहा है। पथेटिक मतलब किसी की कंडीशन देख के जैसे तरस आ जाए ना, तो ये Roadside Stand भी ऐसा है कि तुम्हें इसे देख के ना ऐसा लगेगा कि हाँ ये बड़ा बेचारा सा स्टैंड है, जैसे तैसे करके लोगों ने अपना जो है पैसा कुछ जोड़ के उन्होंने जो है उसको शुरू करा होगा, स्टार्ट करा होगा। पथेटिक है वो भी बिल्कुल, पैथेटिकली प्लेड करा, प्लेड मतलब होता है गुजारिश करना, तो ये Roadside Stand भी बहुत पथेटिकली गुजारिश कर रहा है आते जाते लोगों से कि कोई तो कुछ खरीद ले, सो that जो उनके मालिक है उनकी भी रोजी रोटी चल जाए। It would not be fair to say for a dole of bread, but वो पथेटिकली प्लेड तो कर रहा है, वो जो गुजारिश तो कर रहा है वो Roadside Stand और वहाँ के लोग, बट वो जो है भीख नहीं मांग रहे हैं। डोल ऑफ ब्रेड मतलब होता है गाइस भीख मांगना, कि वो ऐसे नहीं कह रहे उन्हें आकर रोटी दे दो, उन्हें कुछ पैसा दे दो जिससे वो जो है अपने घर चलाए, नहीं, वो कह रहे हैं हमारे पास जो गुड्स हैं, जो हम सब्जियां बेच रहे हैं, जो हम फल बेच रहे हैं, उन्हें आके खरीद लो, वो डोल ऑफ ब्रेड नहीं मांग रहे हैं। तो यहाँ पे ये चीज़ शो करी जा रही है that they are doing a business. वो ऐसे आके भीख नहीं मांग रहे डायरेक्टली लोगों से कि हमें कुछ पैसे दे दो, हम अपना घर का खाना पानी नहीं चला पा रहे, नहीं, they are starting a business, they are doing some initiative, but तब भी लोग उन्हें नजरअंदाज करके चले जाते हैं। तो एक बार दोबारा पढ़ लो इन लाइनों को। A roadside stand that too pathetically pled, it would not be fair to say, ये सही नहीं होगा कि तुम कह रहे हो कि वो डोल ऑफ ब्रेड मांग रहे हैं, वो भीख मांग रहे हैं, नहीं, वो तो एक अच्छा काम कर रहे हैं, वो अपने लिए स्टैंड ले रहे हैं, उन्होंने Roadside Stand खोला पैसे कमाने के लिए। बट आगे पढ़ते हैं, but for some of the money the cash whose flow supports the flower of cities from sinking a withering faint. अब यहाँ पे हमें ये बता रखा है कि उन्होंने Roadside Stand क्यों खोला है, for some of the money, पैसों के लिए खोला है, भीख मांगने के लिए नहीं खोला है Roadside Stand उन्होंने, उन्होंने पैसों के लिए वो Roadside Stand खोला है। उस पैसों के लिए, पैसों को कैश भी कहते हैं इसलिए कैश लिखा है, उस पैसों के लिए, उस कैश के लिए जिसका फ्लो, जिसका फ्लो ही तो होता है, पैसे इधर से उधर फ्लो ही तो होते हैं, ठीक है, जिसका फ्लो सपोर्ट करता है फ्लावर ऑफ सिटीज़ को। यहाँ फ्लावर ऑफ सिटीज़ से मतलब क्या है, सिटी के जो सिटीजन्स है, जो सिटी में रहने वाले लोग हैं, तो वो उस पैसे की डिमांड कर रहे हैं जो, जो है वही पैसा जो फ्लावर ऑफ सिटीज़ को, सिटी के लोगों को जो है विदरिंग फेंट होने से बचा लेता है। विदरिंग फेंट होना मतलब होता है मुरझा जाना। यहाँ कहने का मतलब ये है कि भाई Roadside Stand के लोग कह रहे हैं जैसे सिटी के लोगों पे अपना पैसा है, वो लोग भी कमाई कर रहे हैं, उसी पैसे को अब ये लोग भी चाहते हैं कि कोई सिटी का बंदा जा रहा है तो वो रुक के इनसे कुछ खरीद ले, सो that वो पैसा इन पे भी आ जाए, और जैसे सिटी में इतना डेवलपमेंट है इनको भी थोड़ा सा वो डेवलप हो जाए ये लोग। तो एक बार दोबारा पढ़ लो इसको।
पूरी की पूरी लाइन को। A roadside stand that too pathetically pled it would not be fair to say for a dole of bread, but for some of the money, the cash whose flow supports the flower of cities from sinking a withering faint. Sinking a withering faint मतलब क्या हुआ? वो कैश जो सपोर्ट करते हैं ना बड़े बड़े बिजनेसेस को, वही कैश ये लोग चाह रहे हैं कि इन्हें भी कुछ मिल जाए। ये इसमें एग्जाम में डायरेक्ट क्वेश्चन आ सकता है इस वाली लाइन से, that whose flow supports the flower of cities from sinking and withering faint. तो फ्लावर ऑफ सिटीज है शहरों के लोग, सिंकिंग का विदरिंग फेंट मतलब है कि जैसे उनके पास पैसा है, शहरी लोगों के पास फिर भी बहुत पैसा होता है, वो डेवलप करते हैं, श-, शहरों में बहुत डेवलपमेंट है, जॉब ज़्यादा होती है, बिजनेस ज़्यादा चल जाते हैं, तो वो पैसा ये लोग भी चाह रहे हैं कि भाई हमारे पास भी कुछ पैसा आ जाए, सो that हम भी फेंट ना हो, हम भी विदर, हम भी मुरझाए ना, हम भी अपनी ज़िंदगी अच्छे से जी पाएँ। ठीक है, चलो भैया आगे बढ़ते हैं। अब हमें बताया जाएगा कि जो लोग हैं वो उनको नज़रअंदाज करके जाते हैं। The polished traffic passed with mind ahead, और if ever aside a moment then out of sorts at having the landscape marred with the artless paint. अब यहाँ पे बताया जा रहा है जो पॉलिश ट्रैफिक है, चमचमाती गाड़ियाँ जो है, ट्रैफिक से मतलब है अलग-अलग गाड़ियाँ जो है, स्कूटियाँ, बाइकें जो भी जा रही हैं वहाँ हाईवे पे से, जो भी जा रहा है हाईवे पे से वो उनको नज़रअंदाज करते हुए जाता है, कोई उन पे ध्यान नहीं देता। और if ever aside a moment, और अगर बाई चांस कोई वहाँ देखे, then out of sorts, then वो इरिटेट होकर वहाँ देखते हैं, क्योंकि उन्हें लगता है कि जो लैंडस्केप है, जो पूरी ब्यूटीफुल सीनरी है, हाईवे पे आपने देखा है ना बहुत सारे बड़े बड़े खेत दिख रहे होते हैं, कभी कभी पहाड़ भी दिखते हैं, तो वो लोग कई बार जो रोड साइड स्टैंड है उसको देख के सोचते हैं, इरिटेट हो जाते हैं देख के उसको, कहते हैं कि अरे इस रोड साइड स्टैंड ने तो सारी ब्यूटी ही बिगाड़ दी है। तो आउट ऑफ सॉर्ट्स मतलब क्या हुआ, city people feel uneasy as they think presence of road side stand is ugly. Out of sorts का मतलब एग्जाम में आ सकता है, तो इसलिए मैंने यहाँ लिख दिया है। आउट ऑफ सॉर्ट्स मतलब इरिटेट हो जाते हैं देख के कि अरे क्या स्टैंड लगा दिया, सारी ब्यूटी बिगाड़ दी। ऐसे कई बार पॉलिश ट्रैफिक यानी कि अमीर अमीर लोग सोचते हैं। Of signs that with N turn wrong and S turn, और किस किस चीज़ों को देख के इरिटेट होते हैं आप पढ़ो आप। Of signs that with N turn wrong and S turn wrong, या फिर अगर कभी ध्यान देंगे दुकान पे तो देखते हैं कि अरे ये कितने बेवकूफ़ लोग हैं, इन्होंने जो है नॉर्थ का साउंड गलत लगा रखा है, साउथ का साइन गलत लगा रखा है, ऐसा सोचते हैं। एंड किस चीज़ को देख के इरिटेट होते हैं, तीसरी चीज़, offered for sale wild berries in wooden carts और crooked neck golden squash with silver warts. और इनफैक्ट जो ये लोग चीज़ें बेच रहे होते हैं ना अपनी दुकान पे, जो सब्जियां ये लोग बेच रहे होते हैं बास्केटों में रखी हुई, उनको देख के भी इरिटेट होते हैं क्योंकि जो इनकी सब्जियां हैं वो भी बहुत गुड क्वालिटी की नहीं है। ये मैं आपको समझाती हूँ, एक बार poem को लाइन बाय लाइन पढ़ेंगे तो समझ में आ जाएगा। The polish traffic pass with mind head, polish traffic जा रहा है, और if ever aside a moment then out of sorts, और अगर बाई चांस उधर देख लें तो वो इरिटेट हो जाते हैं। इरिटेट किन रीजन से होते हैं, एग्जाम में क्वेश्चन आ सकता है, देख लो। पहला इरिटेट होने का रीजन ये है कि लैंडस्केप खराब हो रहा है।
दूसरा कि डायरेक्शन सही से नहीं बता रखे हैं, तीसरा वो इरिटेट इनकी सब्जियों को देखकर भी हो जाते हैं क्योंकि इनको लगता है कि इनकी सब्जियां कैसी हैं। पहला बता रखा है crooked neck golden squash, squash लौकी का भाई बहन आप समझ लो, जो घर पे घिया लौकी बनती है ना उसके जैसा सा एक सब्जी होता है, और उस सब्जी की जो टेढ़ी सी गर्दन है, गर्दन मुड़ी हुई है उसकी, यानी कि वो इतना अच्छा नहीं है, तो इस वजह से वो कहते हैं कि इनकी जो सब्जियाँ भी इतनी सुंदर नहीं है। और उसके ऊपर सिल्वर कलर के वॉर्ड्स है, सिल्वर सिल्वर धब्बे भी हैं, तो उसकी क्वालिटी देखकर भी सब्जी को ये लोग खुश नहीं होते हैं। और a beauty rest in a beautiful mountain scenes, और ये देखते हैं पीछे अगर कभी बाई चांस रुक जाते हैं तो पीछे बस रुक के जो पीछे ब्यूटीफुल सीनरी है ना माउंटेन की उसको देख लेते हैं, इन लोगों से कुछ भी खरीदते नहीं हैं। अब जो है ये वाली बात जो है नेक्स्ट लाइन आप समझ गए, अब ये तीन चीज़ें याद रखना वो क्यों इरिटेट होते हैं। आगे पढ़ते हैं, अब हमारे को पोएट बताते हैं, अब पोएट की ये लाइन्स है, You have the money, but if you want to be mean, why keep your money this crossly and go along? तो यहाँ पे जो है पोएट कह रहे हैं, अ, गा-, गाड़ी से जो लोग जा रहे हैं चमचमाती गाड़ियों में, शहर के लोग, या आपको ये Roadside Stand के लोग कह रहे हैं उन लोगों को, you have the money, तुम्हारे पास पैसा है, but if you want to be mean, क्यों मीन बनते हो तुम इतना, why keep your money this crossly and go along, क्यों तुम इतना मीन बनते हो, क्यों इस, इस वाले लाइन को ना आप दोनों वे से ले सकते हो कि या तो आप ऑथर की तरफ से सोचो कि ऑथर कह रहे हैं कि अरे शहर के लोगों इतना पैसा है तुम्हारे पास, तुम इतने खुदगर्ज क्यों बनते हो, कुछ रोक के इनसे क्यों नहीं खरीद लेते हो, वो गुस्से में कहते हैं, एंग्रीली कहते हैं शहर के लोगों को, क्यों तुम इन लोगों से कुछ नहीं खरीदते हो। और दूसरा इसका मीनिंग हो सकता है Roadside Stand के लोगों की तरफ से, जब Roadside Stand को गुस्सा आ गया कि ये लोग इनकी पेंटिंग को, इनके जो है फल सब्जियों को देखकर इरिटेट हो रहे हैं, तो Roadside Stand के लोग भी कहते हैं you have the money, आपके पास मनी है, पर अगर आपको इतना मीन रहना है कि हमारे को देख के आप इरिटेट हो रहे हो तो अपना पैसा अपने पास रखो और यहाँ से चले जाओ, ठीक है। तो ये हो गई हमारी नेक्स्ट लाइन। अब आते हैं हम अपने अगले स्टैंजा पे। अब ये वाला स्टैंजा पोएट कह रहे हैं, the hurt to the scenery wouldn't be my complaint so much as the trusting sorrow of what is unsaid. अब पोएट यहाँ पे कह रहे हैं हम लोगों से, सिटी के लोगों से जो Roadside Stand को इग्नोर करके जाते हैं, उन्हें कह रहे हैं the hurt to the scenery wouldn't be my complaint, जो सीनरी खराब हो रही है ना Roadside Stand की वजह से, वो मेरी कंप्लेंट नहीं है, मुझे कोई बुरा नहीं लगता सीनरी खराब होने से, मुझे बुरा लगता है trusting sorrow of what is unsaid की वजह से। यानी कि ट्रस्टिंग सॉरो यहाँ पे क्या है, वो ट्रस्ट जो विलेज के लोगों ने इन सिटी के लोगों में दिखाया था स्टैंड लगाते समय कि ये आके कुछ खरीदेंगे, ट्रस्ट ही तो करा था कि चल भैया कोई आते जाता खरीद लेगा, तो वो ट्रस्टिंग जो उन्होंने करी थी हमारे ऊपर और हमने उनको ट्रस्ट तोड़ दिया, उनको हमारे पोएट को उस वाले ट्रस्ट जो पूरा नहीं हुआ उसके लिए वो परेशान है। तो वो क्या कह रहे हैं, the hurt to the scenery wouldn't be my complaint, वो मेरी कंप्लेंट नहीं है, मेरी कंप्लेंट है वो ट्रस्टिंग सॉरो जिसको कभी फुलफिल ही नहीं करा गया, वो ट्रस्ट जो शहर के लोगों के ऊपर दिखाया था विलेज के लोगों ने और उन्होंने पूरा नहीं करा, मुझे उस बात से दिक्कत है। यानी कि वो यही कहना चाह रहे हैं कि क्यों शहर के लोग रुक के उनसे कुछ खरीदते क्यों नहीं हैं। अब पढ़ते हैं हम आगे की लाइंस, ये वाले लाइंस बोल रहे हैं Roadside Stand के लोग। Here far from the city We make our roadside stand and ask for some city money to feel in hand. हमने बहुत दूर शहर से अपना Roadside Stand लगाया और हम भी चाहते हैं कि हमारे हाथ में कुछ सिटी मनी आ जाए, हमारे हाथ में भी कुछ पैसा आ जाए। Simple. To try if it will not make our being expand and give us the life of the moving pictures promise that the party in power is set to be keeping from us. और वो कह रहे हैं कि वो पैसा हमें क्यों चाहिए, सो that हम भी अपनी बीइंग एक्सपैंड कर पाए। बीइंग एक्सपैंड मतलब हम भी जीवन अच्छे से जी पाए, रोटी कपड़ा मकान, अच्छा स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग हम भी लेकर चैन से जी पाए। एंड वो पैसा हमें चाहिए जो हमें वो वाली लाइफ दे सके जो मूविंग पिक्चर्स दिखाती हैं। मूविंग पिक्चर्स यहाँ पे मतलब पिक्चरों का भी हो सकता है, जैसे अगर कभी कोई पिक्चर आप देखते हो तो उसमें कई बार दिखाया जाता है कि गरीब लोग भी अगर मेहनत करते हैं तो उनको भी बहुत ज़्यादा सफलता मिल जाती है। तो वो कह रहे हैं हमें भी वो पैसा चाहिए, हमने भी मेहनत करी, हमने भी एक इनिशिएटिव लिया, Roadside Stand चाहिए तो हमें भी पैसा चाहिए, हम भी चाहते हैं कि जैसा पिक्चरों में होता है शायद हमारे साथ कुछ हो जाए। एंड नेक्स्ट, उन्हें पैसा इसलिए चाहिए क्योंकि उन्हें भी अपनी लाइफ को अच्छा करना है। एंड लास्ट वो बताते हैं that party in power is set to be keeping from us, यानी कि उन्हें वो लाइफ चाहिए जो पार्टी इन पावर। अब यहाँ गवर्नमेंट की भी बात हो रही है कि वैसे तो गवर्नमेंट को हेल्प करनी चाहिए, इन लोगों के लिए कुछ बंदोबस्त करना चाहिए कि इनका अच्छा जो है एम्प्लॉयमेंट जनरेट करे, इन्हें एजुकेट करे, सो that यहाँ काम नहीं है तो कहीं और जाके काम कर सकिए। वो कह रहे हैं कि अब जब कोई हमारे लिए कुछ नहीं कर रहा है तो हम अपना इनिशिएटिव खुद ले रहे हैं एंड we want कि कोई हमारे से आके कुछ खरीद ले। ठीक है, अगला पढ़ते हैं, अगला stanza. It is in that all these pitiful kins are to be brought out and mercifully gathered in to live in villages next to theatre and the store, where they won't have to think for themselves anymore, while greedy good doers, beneficent beasts of prey swarm over their lives enforcing benefits.
News the news.
अब ये बहुत लंबी लाइंस मैंने इसलिए पढ़ी है क्योंकि इनका मीनिंग बहुत सिंपल है। अब कह रहे हैं कि आजकल न्यूज़ों में बात चल रही है, खबरों में चर्चे चल रहे हैं कि ये लोगों को पिटिफुल किन्स कौन, ये जो Roadside Stand के लोग हैं, पिटिफुल मतलब होता है दया करना, किन मतलब ये जो सारी फैमिलीज है, इन सब फैमिलीज को मर्सीफुली गैदर करा जाएगा, इन सबको इकट्ठा करा जाएगा और इन्हें गाँव में रखा जाएगा, उन गाँव में ले जाया जाएगा जिन गाँव के पास में थिएटर भी होंगे और बड़े-बड़े मॉल्स भी होंगे, स्टोर भी होंगे। और उन गाँव में इन लोगों को कोई भी काम करने की ज़रूरत नहीं है, इन्हें सभी सहूलियतें मिलेंगी। अब आगे बता रखा है कि ये सब फेक प्रॉमिसें हैं, ये सिर्फ वो ग्रीडी गुड डूअर्स ने इनको दिखाए हैं जो जो है इनकी लाइफ के पीछे आ गए हैं। अब यहाँ पे दिखाया जा रहा है कि कई बार आपने देखा है ना कि जैसे जो है बड़े-बड़े लीडर्स जो है बस प्रॉमिसेस कर देते हैं इन गरीब लोगों को, जाके आगे चल के किसी भी प्रॉमिस को फुलफिल नहीं करते हैं, कहते हैं कि अभी आप हमें वोट दे दो, हम आपको ये प्रोवाइड करेंगे, प्रोवाइड करेंगे, आगे कोई वोट डलने के बाद कोई प्रॉमिस पूरा नहीं होता है। तो ये वही दिखाया जा रहा है कि अब इन लोगों को भी कहा जा रहा है कि आपको विलेज में लेके जाएंगे, आपको कोई काम करने की ज़रूरत नहीं है, आप कुछ मत करना। तो उस चीज़ को यहाँ पे शो करा गया है। तो चलो पढ़ते हैं आगे की लाइन्स को। While greedy good doers, beneficent beast of prey swarm over their lives enforcing benefits. यहाँ पे greedy good doers कौन है? People in power. वो greedy हैं, good doers अच्छा काम तो कर रहे हैं, कह रहे हैं कि Roadside Stand के लोगों की ज़िंदगी अच्छी करेंगे, बट वो greedy good doers हैं।
Beneficent beast of prey, beast of prey मतलब शिकार करने वाले, ये अपने बेनिफिट के लिए इनका शिकार करें, अपने बेनिफिट्स के लिए इनको लालच दे रहे हैं। They swarm over their lives enforcing benefits, ये इन Roadside Stand के लोगों के सर पे मंडराते रहते हैं सो that इन्हें बेनिफिट मिले। इनका बेनिफिट क्या है? वोट्स हैं, ठीक है। That are calculated to suit them out of their wits, ठीक है। तो ये उनके पीछे पीछे भागते हैं, उन्हें कहते हैं हमें वो, हमारे, हम तुम्हें ये प्रोवाइड करेंगे, ये प्रोवाइड करेंगे। एक बारी को जो ये Roadside Stand के लोग हैं ये खुद बेवकूफ़ हो जाते हैं, लगता है हाँ शायद सच्ची में हमें ये सब मिल जाएगा, बट एट द एंड इन्हें कुछ नहीं मिलता है। और जब इन्हें कुछ नहीं मिलता है तो क्या होता है, इनका पूरा लाइफ ख़राब हो जाती है, इनकी रातों की नींदें छिन जाती हैं और सुबह भी ये लोग सही से काम नहीं कर पाते क्योंकि इनका रोज़गार भी छिन चुका होता है। तो अब ये लाइंस पढ़ते हैं, अब आपको समझ में आ जाएगा। पहले मैं आपको हिंदी में बता रही हूँ फिर पढ़वा रही हूँ, ठीक है। तो चलो पढ़ लेते हैं। While greedy good doers, beneficent beast of prey, swarm over their lives enforcing benefits that are calculated to suit them out of their wits. पहले वो आके प्रोमिसेस करते हैं, उनको बेवकूफ़ बनाते हैं। And by teaching them how to sleep, they sleep all day, destroy their sleeping at night in ancient way. And by teaching them how to sleep, पहले ये लोग आके पीपल इन पावर आके इन्हें टीच करते हैं how to sleep, कहते हैं चैन से जियो, कोई दिक्कत, दिक्कत नहीं, हम तुम्हारे को सब प्रोवाइड करेंगे। और फिर जब जो है इनको वोट वोट मिल जाते हैं उसके बाद दे स्लीप ऑल डे, और फिर खुद सो जाते हैं, कोई हेल्प नहीं करते हैं इनकी। And destroy their sleeping at night in the ancient way. और उसके बाद क्या होता है, जब इन लोगों के सारे प्रोमिसेस जो भी इनको करे होते हैं Roadside Stand के लोगों को फुलफिल नहीं होते, तो ये खुद परेशान हो जाते हैं और इनकी नाइट्स ही जो है पूरी स्लीपलेस हो जाती हैं, ठीक है। चलो भैया अगला स्टैंजा पढ़ते हैं। Sometimes I feel I myself can hardly bear the thought of so much childish longing in vain, the sadness that lurks near the open window there, that waits all day in almost open prayer. तो यहाँ पे पोएट कह रहे हैं समटाइम्स I feel, मुझे कभी-कभी लगता है कि मैं ये सब चीज़ें ना झेल नहीं पाऊंगा, मैं सोच के भी मुझे इतना वो हो रहा है कि ये जो चाइल्डिश लॉन्गिंग है, चाइल्डिश लॉन्गिंग मतलब जो बच्चों की ज़िद होती है ना, बच्चों को कोई चीज़ अगर चाहिए तो उन्हें चाहिए ही, वो बहुत आस लगाते हैं। तो वैसे ही आस लगाए बैठे हैं ये Roadside Stand के लोग कि शायद कोई आ जाएगा और कुछ खरीद लेगा। ये पूरे दिन जो है Roadside Stand के बाहर बैठे रहते हैं और रहते कि काश कोई आ जाए और उनसे कुछ खरीद ले। तो यही बात आके बोल रखी है। Sometimes I feel I can hardly bear the thought of so much childish longing in vain, the sadness that lurks near the open window there, that waits all day in almost open prayer. Pray किस चीज़ के लिए करते हैं पूरा दिन बैठ के, ये पोएट ने बताया है। For the squeal of brakes, the sound of a stopping car, of all the thousand selfish car that pass. तो ये लोग प्रे करते हैं कि काश इन्हें गाड़ी के ब्रेक लगने की आवाज़ आ जाए, काश कोई हज़ार गाड़ियों में से जो हज़ार सेल्फिश गाड़ियाँ जाए जा रही हैं, जाए जा रही हैं, उनमें से काश एक जना रुक जाए इनके पास। Just want to inquire what from farms prices are. Just एक बार कोई आके इनसे पूछ ले कि क्या रेट आप दे रहे हो, ये सब्जी कितने की है, काश कोई आके पूछ ले, बट कोई नहीं आता है। And one did stop but only to plough up grass. और पता है एक दिन क्या हुआ, एक जना रुका, एक गाड़ी रुकी, बट सिर्फ और सिर्फ घास खराब करने के लिए। इनकी घास खराब करना मतलब यू टर्न लेने के लिए वो रुका था। And in using the yard to back and turn around. तो एक बार एक जना रुक भी गया, ये लोग खुश हुए, बट वो रुका सब्जी खरीदने के लिए नहीं था, उसे बस अपनी गाड़ी बैक करनी थी और उस गाड़ी बैक करने के चक्कर में इनकी घास भी खराब कर दी उसने। And another asked to way where it was bound, और दूसरा एक और रुक गया था एक दिन और उसने रुक के पता है क्या पूछा, रास्ता कहाँ है आगे का, जैसे हम पूछ लेते हैं वो वाला रास्ता कहाँ जा रहा है, वो वाला रास्ता कहाँ जा रहा है। And another to ask could this sell it a gallon of gas, they couldn't this crossly, they had none didn't it see. तो और तीसरा जना क्यों रुकता है, तीसरी गाड़ी वाला रुक जाता है और पूछता है तुम्हारे पास गैस है क्या, अरे अंग्रेज हैं ये गैस बोल रहे हैं, ये पेट्रोल मान लो तुम, तो पूछता है पेट्रोल है, तो अभी इस बात पे पोएट कहते हैं दे कुडंट, नहीं है उनके पास भाई पेट्रोल, दिखाई नहीं दे रहा क्या तुम्हारे को। दिस क्रॉसली जहाँ भी आएगा मतलब गुस्से में, तो पोएट को गुस्सा आ जाता है कि एक तो सब्जी वब्जी तो तुमने खरीदनी नहीं है, कोई रास्ता पूछ रहा है और एक कोई माहिर आते हैं भैया रुक के पूछते हैं भाई तुम्हारे पास गैस है क्या, अरे भाई वो बेचारे सब्जियाँ तो देख लो कितनी मुश्किल से बेच रहे हैं, कहाँ होगी उनके पास इतनी महंगी गैस, नहीं बस उनको जो है ऐसे लोग पूछते रहते हैं, मतलबी लोग, उनसे जो है कोई कुछ खरीदता नहीं है। पोएट यही हमें बार बार बताना चाह रहे हैं। आगे पढ़ते हैं, no in country money the country scale of gain the requested lift of spirit has never been found. Country मतलब जो ये गांव वाले लोग पैसा कमा पा रहे हैं, जो Roadside stand के लोग पैसा कमा पा रहे हैं, the requested lift of spirit has never been found, जो रिक्वायर्ड लिफ्ट ऑफ स्पिरिट यानी कि जो रिक्वायर्ड लाइफ स्टैंडर्ड इन्हें चाहिए वो कभी नहीं मिला है। या हो सकता है ये लोग रात को भूखे पेट सोते हो, ये अपना जो है इतना गुजारा भी नहीं कर पा रहे हैं। और so the voice of the country seems to complain, और यही चीज़ ये लोग कंप्लेन करते हैं कि हम अपनी स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग अच्छी करना चाहते हैं, हम भी अपनी बीइंग को एक्सपैंड करना चाहते हैं, तो हम जब अपना कोई स्टार्टअप कर रहे हैं, हमने कोई कोशिश करी अपनी तरफ से, तो क्यों लोग हमारे पे ध्यान नहीं दे रहे हैं, क्योंकि ना ही कोई लीडर्स हमारी हेल्प कर रहे हैं, तो ये सिटी के लोग भी हमारी हेल्प क्यों नहीं कर रहे हैं। अब पोएट एंड आ गया है हमारी poem का। I can't help owing to the great relief it would be to put these people at one stroke out of their pain. अब पोएट ना बिल्कुल निराश हो चुकी है, कह रहे हैं मुझे नहीं लगता इनकी कोई मदद कर पाएगा, एक ही चीज़ इनकी मदद कर सकती है कि इनका दर्द एक बारी में ख़त्म कर दो, यानी कि मार दो इन सभी लोगों को, क्योंकि कोई इनकी नहीं सुन रहा है, ऐसे ही अपना जीवन जी रहे हैं, उससे अच्छा तो ये है कि इन्हें मार दिया जाए। And the next day as I come back into sane, और ये बात बोल के आपको भी लगा होना कितनी अजीब बात किया है, तो पोएट कहते हैं हाँ अगले दिन मुझे भी अकल आई, मुझे भी, मैं सेन मतलब क्या होता है अकल आ जाना, इनसेन मतलब पागल टाइप। वो कहते हैं अगले दिन मुझे अकल आई और मैंने सोचा I wonder how I should like you to come to me and offer to put me gently out of my pain. और मैंने सोचा कि काश तुम सब मेरे पास आओ, मेरे सारे रीडर्स मेरे पास आओ और मुझे मेरे इस दर्द से बाहर निकालो। और हमारे पोएट का दर्द क्या है कि Roadside stand के लोगों के पास कोई नहीं जा रहा। तो यानी कि पोएट हमें ये कह रहे हैं कि एक दिन मैंने सोचा कि इन लोगों को मार दिया जाए क्योंकि इनकी तो विशेष ऐसे भी कोई सुन नहीं रहा है, कोई इनसे जो है जाके कुछ खरीद नहीं रहा है। बट अगले दिन मैंने सोचा कि क्यों ना जो मेरे रीडर्स हैं वो मेरी मदद करें, और उनकी मदद कैसे होगी, जब जिस भी इंसान ने ये poem पढ़ी है वो जब भी कभी हाईवे पे जाए, कहीं जाए, Roadside stand हो, तो उनसे ज़रूर कुछ ना कुछ खरीदे। तो यही सिंपल सी क्रिस्टल क्लियर हो चुकी होगी।
poem आपको poem की।
तो अब मैं चलती हूँ, bye bye, take care, best of luck. हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो पे। Summary, word meaning, everything you can check from description box. Bye bye.